Everyone, welcome back to my channel that is Biology Achievers. My name is Simmi Singh. I hope कि आप सब लोग अच्छे होंगे, अच्छे से एग्जाम्स की प्रिपरेशन चल रही होगी। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है generation and conduction of nerve impulse के बारे में। बहुत सारे बच्चे जो हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक के रिगार्डिंग कन्फ्यूज़न में रहते हैं, समझ में नहीं आता है। तो मेरी पूरी कोशिश है कि ये टॉपिक जो है जितना सिंपल है हम लोगों के लिए उतना ही सिंपल वे में मैं उसको समझाने की कोशिश करूं, जिससे कि हर एक स्टूडेंट जो है उसको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आए। जस्ट प्रीवियस वीडियो की अगर मैं बात करूं तो उसमें हमने न्यूरॉन के बारे में, that means कि जो न्यूरल सिस्टम की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है न्यूरॉन, उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन किया हुआ है। अगर यदि वो वीडियो नहीं देखा है तो मेक श्योर कि वो वीडियो ज़रूर देखें, because बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो उस पर्टिकुलर वीडियो से हमें इन्फॉर्मेशन लेकर आगे के प्रोसेस जो है उसको समझने में हेल्प करने वाली हैं। सो स्टार्ट करते हैं generation and conduction of nerve impulse. सबसे फर्स्ट पॉइंट जो है वो बोला गया है कि जो न्यूरॉन्स हैं वो एक्साइटेबल सेल्स होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि जो न्यूरॉन की मेम्ब्रेन है वो पोलराइज्ड स्टेट में रहती है। अब सबसे पहले तो ये टर्म जो है पोलराइज्ड स्टेट, इसका मतलब समझते हैं, उसके बाद समझेंगे कि एक्साइटेबल सेल क्यों है। सो इस तरीके से ये क्या है, ये है हमारे न्यूरॉन की मेम्ब्रेन। यहाँ पर मैं शॉर्ट में लिख देती हूँ एन एम, that means कि न्यूरॉन की मेम्ब्रेन। तो जो न्यूरॉन की मेम्ब्रेन है उसके आउटर सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज होता है, that means कि पॉजिटिवली चार्ज होती है, जबकि इनर सरफेस जो है वो नेगेटिवली चार्ज होती है, नेगेटिव चार्ज जो है वो प्रेजेंट होता है। सो जब पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज दोनों तरीके के चार्ज प्रेजेंट हैं मेम्ब्रेन पर, तो इस तरीके की कंडीशन जो है उसको हम पोलराइज्ड स्टेट के नाम से जानते हैं। तो न्यूरॉन की मेम्ब्रेन जो है वो एक्साइटेबल होती है इस पोलराइज्ड स्टेट की वजह से। अब ये जो पोलराइज्ड स्टेट कैसे मेंटेन होती है, ठीक है, इसके लिए क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो रिक्वायर्ड होती हैं, कौन से आयंस का मूवमेंट किधर होता है, आउटर साइड इनर साइड, ये सारी की सारी चीज़ जो है इस पर्टिकुलर पॉइंट में हम समझने वाले हैं। सो नेक्स्ट पॉइंट जो है उसमें हमसे बोला गया है different type of ion channels are present on the neural membrane. ये जो न्यूरल मेम्ब्रेन है इस पर डिफरेंट टाइप के आयन चैनल्स, जैसे कि सोडियम आयन चैनल हो गया या फिर पोटेशियम आयन चैनल हो गया, उसके अलावा और भी आयन चैनल्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं इस पर्टिकुलर मेम्ब्रेन पर। These ion channels are selectively permeable to different ions, ठीक है। अब जैसे जो आयन चैनल जिस आयन के लिए होगा उसके लिए ही वो परमेबल होगा। कहने का मतलब ये हो गया कि अगर सोडियम आयन चैनल है तो वो सोडियम के मूवमेंट जो है उसको अलाउ करेगा। ऐसा नहीं है कि सोडियम चैनल से पोटेशियम जो है उसका मूवमेंट भी देखने को मिल रहा है, सेलेक्टिवली परमेबल होता है। सो तीन चीज, तीन पॉइंट हमने देखे और इसमें सबसे पहले आता है कि जो न्यूरॉन की मेम्ब्रेन है वो पोलराइज स्टेट में होती है, उस पर डिफरेंट टाइप के आयन चैनल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि सेलेक्टिवली परमेबल होते हैं। I hope कि इतना सा कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे से समझ में आया होगा। आगे की तरफ और मूव करते हैं।
देखते हैं कि हमसे आगे क्या बात की गई है। So when a neuron is not conducting any impulse that is resting, the axonal membrane is comparatively more permeable to potassium ion and nearly impermeable to sodium ions. ठीक है, similarly the membrane is impermeable to negatively charged proteins present in the axoplasm. अब ये जो पूरा का पूरा हमें कंडीशन दी हुई है इसको हम डायग्राम बेसिस पर समझने की कोशिश करते हैं। अगेन इस तरीके से हम ड्रॉ कर लेते हैं कि ये क्या है, ये न्यूरॉन की मेम्ब्रेन है और ये जो न्यूरॉन की मेम्ब्रेन है इसके अंदर का जो रीजन है उसको हम एक्सोप्लाज्म के नाम से जानते हैं। अब ये जो न्यूरॉन की मेम्ब्रेन है इसको हम एक्सोनल मेम्ब्रेन भी बोल सकते हैं। सो कंफ्यूज नहीं होना है न्यूरॉन मेम्ब्रेन और एक्सोनल मेम्ब्रेन को लेकर, दोनों की बात एक ही है। ठीक है, इस तरीके से हमने ड्रॉ कर लिया। अब यहाँ पर बोला गया है कि जब न्यूरॉन किसी भी तरीके का कोई एक्शन, कोई इम्पल्स जो है कंडक्ट नहीं कर रहा है, कहने का मतलब ये है कि वो अपनी आराम वाली स्टेट में है, that means कि रेस्टिंग स्टेट में है, तो उस टाइम पर क्या होगा, ये मेम्ब्रेन जो है वो क्या होगी, किस तरीके से पोटेशियम आयन है, सोडियम आयन भी है और इसके अंदर नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स प्रेजेंट है एक्सोप्लाज्म में। ठीक है, तो जो पोटेशियम आयन है उसके लिए ये मेम्ब्रेन जो है वो अच्छे से परमेबल है। ठीक है, मेम्ब्रेन के थ्रू पोटेशियम आयंस का मूवमेंट देखने को मिलेगा। ठीक है, आउटर सरफेस से इनर सरफेस में पोटेशियम आयंस तो मूव कर जाएँगे, लेकिन सोडियम जो है उसके लिए क्या है, ये इम्परमेबल है। और जो एक्सोप्लाज्म के अंदर नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स हैं इनके लिए भी ये मेम्ब्रेन जो है वो इम्परमिएबल है। कहने का मतलब ये हो गया कि एक्सोप्लाज्म जो है वहाँ से नेगेटिवली चार्ज जो प्रोटीन्स हैं वो बाहर की तरफ मूव नहीं कर पाएँगी। ठीक है, तो क्या हुआ कि बाहर जो सरफेस पर पोटेशियम आयंस हैं वो अंदर की तरफ मूव कर जाएँगे और एक्सोप्लाज्म में ऑलरेडी नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स जो हैं वो प्रेजेंट हैं, ये मेम्ब्रेन के दूसरी तरफ मूव नहीं कर पाएँगे। तो इससे क्या होता है कि जो एक्सोप्लाज्म वाला रीजन होता है, that means कि ये जो पर्टिकुलर रीजन है यहाँ पर पोटेशियम आयंस और नेगेटिवली चार्ज जो प्रोटीन्स हैं इसकी कंसंट्रेशन कैसी हो जाती है, इसकी कंसंट्रेशन तो हाई हो जाती है, लेकिन सोडियम आयंस जो हैं इनकी कंसंट्रेशन कैसी रहती है, लो रहती है। ये कौन से रीजन की बात की गई है, एक्सोप्लाज्म के अंदर की बात की जा रही है। अगर यदि दूसरी तरफ हम बात करें कि जो एक्सोप्लाज्म के बाहर का सरफेस है, बाहर का जो रीजन है, that means कि ये वाला जो पर्टिकुलर रीजन है, इस पर्टिकुलर रीजन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या हो जाता है, यहाँ पर पोटेशियम आयंस थे, ये आराम से इसके अंदर मूव कर रहे थे। यहाँ पर नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स थी, ये इधर से मूव नहीं कर पा रही थी। तो एक्सोप्लाज्म में क्या हो गया, पोटेशियम और नेगेटिवली चार्ज जो प्रोटीन्स हैं इसकी कंसंट्रेशन तो हाई हो गई और सोडियम आयंस की कंसंट्रेशन क्या है, लो है। ये कौन से रीजन की बात की जा रही है, इस पर्टिकुलर रीजन की। बट अगर यदि हम बाहरी सरफेस की बात करें, इस वाले पर्टिकुलर एरिया की बात करें, तो यहाँ पर क्या होगा कि सोडियम की जो कंसंट्रेशन होगी वो तो कैसी होगी, वो हाई होगी, क्योंकि सोडियम अंदर की तरफ मूव नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन पोटेशियम और नेगेटिवली चार्ज जो प्रोटीन्स हैं इसकी कंसंट्रेशन कैसी होगी, लो होगी। सो ये दोनों के दोनों जो रीज़न है, कहाँ कौन से रीज़न में किसकी कंसंट्रेशन हाई है, किसकी कंसंट्रेशन लो है, ये चीज़ अच्छे से कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर करके चलना है। और I hope कि ये कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे से अब समझ में आया होगा। अगर फिर भी नहीं आया तो रिपीट मोड पर वीडियो को देखें, उसके बाद भी नहीं आता है तो प्लीज़ कमेंट सेशन में ज़रूर कमेंट करें। और साथ ही साथ इन रीज़न के साथ ही साथ ये वाला जो सिनेरियो है, ये जो कंडीशन है कि जब न्यूरॉन रेस्टिंग स्टेट में है उस टाइम पर इस तरीके की कंडीशन जो है वो डेवलप होती है, ये चीज़ भी देखनी है। क्यों? क्योंकि आगे चल के हम ये भी पढ़ने वाले हैं कि जब एक न्यूरॉन किसी भी तरीके के इम्पल्स स्टिमुलाई जो है उसको कंडक्ट करता है तो उस टाइम पर क्या चेंजेस होते हैं न्यूरॉन की मेम्ब्रेन के साथ में। तो पहला सिनेरियो रेस्टिंग स्टेट का है जिसमें ये सारी की सारी कंडीशन जो है वो डेवलप हो रही है। सो I hope कि ये कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हुआ होगा। फिर से अगेन हम ये जो पॉइंट्स हैं इनको पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। When a neuron is not conducting any impulse that is in resting state. Axonal membrane जो है, ये जो एक्सोनल मेम्ब्रेन है या न्यूरॉन की मेम्ब्रेन जो हम बोल रहे हैं, ये क्या है, पोटेशियम आयन के लिए तो अच्छी खासी परमेबल है। देख रहे हैं कि बाहर से अंदर की तरफ पोटेशियम आयंस जो है वो मूव कर जा रहा है, but nearly impermeable to sodium ions. Sodium ions के लिए ये क्या है, इम्परमेबल है। साथ ही साथ the membrane is impermeable to negatively charged proteins present in the axoplasm. Axoplasm के अंदर जो नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स हैं उनके लिए भी ये मेम्ब्रेन जो है वो इम्परमेबल होती है और उसी की वजह से ये दोनों कंडीशन जो हैं वो डेवलप होती हैं। ठीक है, आगे देखते हैं यहाँ पर consequently the axoplasm inside the axon contains high concentration of potassium and negatively charged proteins and low concentration of sodium. जैसा कि हम ऑलरेडी पढ़कर आ चुके हैं, समझ के आ चुके हैं कि वो कंडीशन डेवलप होने की वजह से एक्सोप्लाज्म के अंदर पोटेशियम आयन और नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन की कंसंट्रेशन हाई हो जाती है, जबकि सोडियम आयन की कंसंट्रेशन जो है वो लो होती है।
दूसरा सिनेरियो क्या है, in contrast fluid outside the axon, ठीक है, एक्सोप्लाज्म जो है उसके बाहरी सरफेस की बात की जा रही है, तो वहां पे क्या होता है, जो नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स हैं और जो पोटेशियम की कंसंट्रेशन है वो तो क्या होती है, लो होती है, बट सोडियम आयंस की कंसंट्रेशन जो है वो क्या होती है, हाई होती है, और इस डिफरेंस को हम कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के नाम से जानते हैं। सो, ये हो गया हमारा कंसंट्रेशन ग्रेडियंट का कंप्लीट टॉपिक। उसके बाद एक कंडीशन दी गई है, ठीक है, हमने ये तो देख लिया सिंपली कि जो पोटेशियम आयंस हैं, सोडियम आयंस हैं, इनका मूवमेंट हो रहा है, किसी की कंसंट्रेशन कहीं पर ज़्यादा है, कहीं पर लो है, और इस कंसंट्रेशन डिफरेंस को हम कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के नाम से जान रहे हैं। अब जो मूवमेंट है पोटेशियम का, सोडियम का नहीं है, तो ये जो मूवमेंट है आयनिक ग्रेडियंट का अक्रॉस दी रेस्टिंग मेम्ब्रेन, जो मेम्ब्रेन के इधर उधर मूवमेंट है आयंस का, वो किसके थ्रू होता है, वो होता है सोडियम पोटेशियम पंप जो है प्रेजेंट होती है एक्सोनल मेम्ब्रेन पर, जो कि सोडियम और पोटेशियम के मूवमेंट को इनिशिएट करती है। अब ये मूवमेंट कैसे होता है इसको हम स्ट्रक्चर के बेसिस पर समझते हैं। सो ये जो जस्ट प्रीवियस स्ट्रक्चर है ये ड्रॉ किया हुआ है मैंने ऑलरेडी। ये क्या है, न्यूरॉन मेम्ब्रेन रेस्टिंग स्टेट में है, या फिर इसको हम बोल सकते हैं एक्सोनल मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। ये हो गया हमारा एक्सोनल मेम्ब्रेन। ये जो मेम्ब्रेन है इसकी सरफेस पर ये क्या है, प्रेजेंट है सोडियम पोटेशियम पंप। ये भी सिंपल सी बात है। इस पर्टिकुलर, अ, पॉइंट में हमें क्या ध्यान रखना है कि कितने सोडियम आयंस कौन सी डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, कितने पोटेशियम कहाँ से कहाँ मूव कर रहे हैं इस पर्टिकुलर पंप के थ्रू। तो होता क्या है कि जो एक्सोप्लाज्म है, that means कि मेम्ब्रेन का इनर साइड जो है सेल के अंदर से तीन सोडियम आयन तो जो है बाहर की तरफ आउटसाइड में मूव करते हैं, ठीक है, और आउटसाइड से इनर साइड में दो पोटेशियम जो है वो मूव कर रहे हैं। कहने का मतलब ये हो गया कि दो पोटेशियम बाहर से अंदर जा रहे हैं और तीन सोडियम आयन अंदर से बाहर आ रहे हैं। तो इस तरीके से एक आयन का जो है डिफरेंस जो है वो क्रिएट होता है। तो कभी-कभी क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जाता है, इवन हायर लेवल के एग्जाम्स जो है वहाँ पे भी इस सोडियम पोटेशियम पंप का जो, अ, मूवमेंट है कि कितने सोडियम आयन बाहर आए, कितने पोटेशियम आयन अंदर गए, ये चीज़ पूछ ली जाती है। तो ये जो है ये हमें ध्यान रखना है कि तीन सोडियम आयन जो है वो मूव करके आते इनर साइड से, कहाँ पर मूव करते हैं, आउटसाइड में, आउटसाइड में मूव करते हैं बाहर, ठीक है। उसके साथ ही साथ पैरेलली दो पोटेशियम आयन जो हैं वो मूव करते हैं आउटसाइड से इनर साइड में। किसके? मेम्ब्रेन के, सेल के, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे रिगार्डिंग क्वेश्चन जो है वो ज़रूर पूछा जाता है। डायरेक्शन भी बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे जो हैं वो बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई इतना तो हमें याद रहता है कि तीन सोडियम आयन थे और दो पोटेशियम आयन थे, लेकिन डायरेक्शन क्या थी? डायरेक्शन ये है कि तीन सोडियम आयन जो हैं वो इनर साइड से आउटसाइड में मूव करते हैं, जबकि दो पोटेशियम आयन जो हैं वो आउटसाइड से इनर साइड में मूव करते हैं। ये डायरेक्शन जो है वो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। अगर यदि कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना। So these ionic gradient across the resting membrane are maintained by the active transport of ions by the sodium potassium pump, which transport three potassium outwards for two potassium into the cell. Sorry, यहाँ पर ये सोडियम है, ठीक है, सोडियम लिखा हुआ सही है बट मैंने थोड़ा सा शायद गलत बोल दिया है। तो ये जो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट है या फिर आयनिक ग्रेडियंट जो मेंटेन हो रहा है मेम्ब्रेन के दोनों साइड पर, ये कैसे हो रहा है? सोडियम पोटेशियम पंप के थ्रू, सोडियम और पोटेशियम के मूवमेंट के थ्रू। अब ये जो मूवमेंट होता है वो एक्टिवली ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं मॉलिक्यूल्स, आयंस। एक्टिवली ट्रांसपोर्ट कहने का मतलब ये हो गया कि एनर्जी का यूटिलाइजेशन करके और कंसंट्रेशन के अगेंस्ट जो है वो मूवमेंट देखने को मिल रहा है। सो ये था पूरा का पूरा सिनेरियो जब एक न्यूरॉन कोई भी इम्पल्स कंडक्ट नहीं कर रहा है किसी भी तरीके का, ठीक है, रेस्टिंग स्टेट में है, तो उस टाइम पर मेम्ब्रेन में कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जो है वो कैसे मेंटेन रहता है, ये सारा की सारी चीज़ें। I hope कि ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे से समझ में आया होगा। एंड मेरी एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें। As a result, the outer surface of axonal membrane possesses a positive charge while its inner surface becomes negatively charged and therefore is polarized. The electrical potential difference across the resting plasma membrane is called as the resting potential. ये जो पूरी की पूरी बात की गई है यहाँ पर हमने देख लिया कि इस तरीके से ये सोडियम पोटेशियम पंप है। सोडियम पोटेशियम पंप जो है इसमें क्या है, तीन सोडियम आयन बाहर गए, दो पोटेशियम आयन जो है वो अंदर आए। इसकी वजह से क्या होता है कि जो मेम्ब्रेन की सरफेस है, आउटर सरफेस जो है ये क्या हो गई, पॉजिटिवली चार्ज हो जाती है, जबकि इनर सरफेस जो है वो नेगेटिवली चार्ज हो जाती है। और जब इस तरीके की कंडीशन प्रेजेंट होती है कि मेम्ब्रेन पर दोनों तरीके का चार्ज है, पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिवली चार्ज है, नेगेटिवली चार्ज है, तो इस तरीके की कंडीशन को हम पोलराइज्ड स्टेट के नाम से जानते हैं, जो कि हम सबसे फर्स्ट पॉइंट में पढ़ते हुए भी आ रहे हैं। सो I hope कि कैसे न्यूरॉन की जो मेम्ब्रेन है वो पोलराइज्ड कंडीशन में स्टेट में बनी रहती है, ये कॉन्सेप्ट अब अच्छे से समझ में आ गया होगा।
अब ये जो इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल डिफरेंस है, जो एक आयन का डिफरेंस होता है, ठीक है, रेस्टिंग प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है इस पर, इसको हम रेस्टिंग पोटेंशियल के नाम से जानते हैं। ये हो गया पूरा का पूरा यहाँ पर कॉन्सेप्ट खत्म। अब दूसरी कंडीशन जो है उसके बारे में हम डिटेल में डिस्कशन कर लेते हैं कि जब एक न्यूरॉन जो है वो इम्पल्स स्टिमुलाई उसको कंडक्ट करता है तो उसके बाद जो generation है नर्व इम्पल्स का और कंडक्शन जो है उसका पूरे के पूरे एक्सॉन की जो लेंथ है उसमें वो किस तरीके से मैकेनिज्म काम कर रहा होता है। इसके लिए हमारे अंदर थोड़ी सी क्यूरियोसिटी जनरेट होती है ये जानने के लिए। So you might be curious to know about the mechanism of generation of nerve impulse and its conduction along an axon. ठीक है, यही बात की गई है। तो यहाँ पर कंडीशन है when a stimulus is applied at a site point A on the polarized membrane, the membrane at the site A becomes freely permeable to sodium. ठीक है, यहाँ पर ये जो पूरा का पूरा स्टेटमेंट दिया है इसमें बात की गई है कि इस तरीके से ये हमारी क्या है, मेम्ब्रेन है, आउटसाइड में पॉजिटिव चार्ज था, इस तरीके से ये नेगेटिव चार्ज था। ओके, यहाँ पर इतना सा एक कंडीशन दिया हुआ है जिसको हम पॉइंट ए के नाम से जान रहे हैं। ठीक है, अब ये जो पर्टिकुलर रीजन है इसमें अगर यदि कोई भी स्टिमुलस जो है वो अप्लाई किया गया है, स्टिमुलस अप्लाई होने की वजह से ये जो मेम्ब्रेन सोडियम के लिए इम्परमिएबल थी, रेस्टिंग स्टेट में जो हम देख के आ रहे हैं कि सोडियम के लिए इम्परमिएबल होती है, स्टिमुलस अप्लाई होने की वजह से ये क्या होती है, सोडियम के लिए परमिएबल हो जाती है। और परमिएबल होने की वजह से सोडियम आयन जो है वो बहुत ही रैपिडली इसके अंदर मूव करने लग जाते हैं सेल इनर मेम्ब्रेन की तरफ। और जब सोडियम आयन अंदर की तरफ मूव करने लग जाते हैं तो यहाँ पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज जो है वो बढ़ने लग जाता है। पॉजिटिव चार्ज बढ़ने की वजह से इसकी जो पोलैरिटी है वो भी पूरी की पूरी चेंज हो जाती है। कहने का मतलब ये हो गया कि जो पर्टिकुलर ए पॉइंट पर हम बात कर रहे हैं तो पोलैरिटी चेंज होने का मतलब ये हो गया कि आउटर सरफेस में तो नेगेटिव चार्ज बढ़ने लग जाएगा और इनर सरफेस में पॉजिटिव चार्ज। दैट मीन्स कि आउटर सरफेस जो है वो नेगेटिवली चार्ज हो जाएगी, इनर सरफेस जो है वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगी। अब इसको हम बुक के डायग्राम के बेसिस पर समझने की कोशिश करते हैं। सो, यहाँ पर है हमारे पास ये बुक का डायग्राम, इसको जूम करके हम देखते हैं। जैसा कि यहाँ पर हम देख रहे हैं आउटर सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज है, इनर सरफेस में नेगेटिव चार्ज है, पोलराइज्ड मेम्ब्रेन है। लेकिन ये जो पॉइंट ए है इसके बारे में हमसे बात की गई है कि जब इस पॉइंट ए पर कोई भी स्टिमुलस अप्लाई होता है, यहाँ पर स्टिमुलस अप्लाई हुआ, अप्लाई होने की वजह से क्या हुआ, ये मेम्ब्रेन जो है वो सोडियम के लिए परमेबल हो गई और सोडियम आयंस जो हैं वो अंदर की तरफ मूव करने लग गए। जब सोडियम आयन अंदर की तरफ मूव करेगा तो अंदर में पॉजिटिव चार्ज जो है वो बढ़ जाएगा और इस पर्टिकुलर पॉइंट में इसकी जो आउटर सरफेस है वहाँ पर क्या होगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। और इस तरीके से ये जो पॉइंट ए है यहाँ पर पूरी की पूरी जो पोलराइज्ड स्टेट थी वो चेंज हो जाएगी। That means कि आउटर सरफेस जो है वो नेगेटिवली चार्ज हो जाएगी, जबकि इनर सरफेस जो है वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगी। इस पर्टिकुलर ए पॉइंट पर बात की गई है, ठीक है। अब हम देखते हैं प्रीवियस इंफॉर्मेशन क्या कहती है हमारी। इस छोटे से स्टेटमेंट को, इस डायग्राम को माइंड में लेते हुए चलना है, तभी वो कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे से समझ में आने वाला है। सो, यहाँ पर हमसे बात की गई है when a stimulus is applied at the site point A. ध्यान लगाना है पॉइंट ए पर कोई स्टिमुलस अप्लाई हुआ, ऑन the polarised membrane पर जो पॉइंट ए प्रेजेंट था उस पर कोई स्टिमुलस अप्लाई हुआ, उस the membrane at the site A becomes freely permeable. Stimulus apply होने की वजह से पॉइंट ए जो साइट है वहाँ पर मेम्ब्रेन सोडियम के लिए फ्रीली परमिएबल हो गई। कहने का मतलब ये हो गया कि सोडियम आयंस जो हैं वो बहुत ही रैपिडली अंदर इनर साइड की तरफ मूव करने लग गए। This leads to a rapid influx of sodium followed by the several, uh, reversal of the polarity at that side. जैसे ही सोडियम आयंस बहुत तेज़ी से रैपिडली अंदर की इनर साइड की तरफ मूव करने लग जाते हैं तो इसकी वजह से पोलैरिटी जो है वो चेंज हो जाती है। कहने का मतलब ये हो जाता है कि जो पॉइंट ए की आउटर सरफेस है वो कैसी हो जाती है, वो नेगेटिवली चार्ज हो जाती है, जबकि जो इनर सरफेस है पॉइंट ए की वो कैसी हो जाती है, पॉजिटिवली चार्ज हो जाती है। सो I hope कि स्टिमुलस अप्लाई होने की वजह से कैसे पूरी की पूरी पोलैरिटी जो है वो चेंज हो रही है, ये कॉन्सेप्ट अब तक समझ में आया होगा। The polarity of the membrane at the site A is thus reverse and hence depolarised. और पोलैरिटी जो है पॉइंट ए पर मेम्ब्रेन की वो चेंज हो जाती है, रिवर्स हो जाती है, जिसको हम पोलराइज्ड के स्टेट के नाम से जानते हैं। The electrical potential difference across the plasma membrane at the site A. अब जो साइट ए की बात की गई है जिस तरीके से कि ये ए वाला पॉइंट है, ये जो साइट ए है यहाँ पर जो इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल डिफरेंस है मेम्ब्रेन में उसको हम एक्शन पोटेंशियल या फिर नर्व इम्पल्स के नाम से जानते हैं। रेस्टिंग वाली स्टेट में हम उसको रेस्टिंग पोटेंशियल के नाम से जान रहे थे, लेकिन जब स्टिमुलस अप्लाई होने पर पूरी की पूरी पोलैरिटी जो है वो चेंज हो गई और इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल डिफरेंस है अक्रॉस the plasma membrane, इसको हम एक्शन पोटेंशियल और नर्व इम्पल्स के नाम से जानते हैं। I hope कि ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट जो है अब जितना भी हमने कम कवर किया है वो अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी अगर यदि कोई डाउट रहता है तो प्लीज़ कमेंट सेशन में ज़रूर कमेंट करें एंड चैनल को प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। आगे की बात और देखते हैं कि हमसे क्या कहा गया है।
ठीक है। At sites immediately ahead the axon, that is the site B, membrane has a positive charge on the outer surface and negative charge on its inner surface. यहाँ पर कहा गया है कि अब ये वाला जो स्ट्रक्चर है सेकंड वाला, कि जो पॉइंट ए है, ठीक है, ये जो डार्क रेड कलर से हमें दिख रहा है ये ए है, इसके जस्ट पास वाला जो रीजन है, अगर इसका हम कंडीशन देखें तो पॉइंट बी में क्या है, इसके आउटर सरफेस जो है वो पॉजिटिवली चार्ज है, इनर सरफेस जो है वो नेगेटिवली चार्ज है। इतनी सी बात अब समझ में आई है हमें, ठीक है, ये समझ में आ गया। उसके बाद और चीज़ें जो हैं उसके बारे में देखते हैं। यही बात बोली गई है, at site immediately ahead axon, uh, point B, membrane has a positive charge on outer surface and negative charge on its inner surface. ठीक है, ये चीज़ पूरी की पूरी क्लियर है। As a result current flow on the inner surface from site A to site B, on the outer surface current flow from site B to A to complete the circuit of current flow. अब ये जो स्टेटमेंट है इसमें हमसे ये बोला गया है कि इस तरीके से ये मेम्ब्रेन है, ठीक है, ये क्या था, ये है हमारा पॉइंट ए जो कि आउटर सरफेस नेगेटिवली चार्ज है, इनर सरफेस पॉजिटिवली चार्ज है। ओके, उसके बाद क्या है, इसके जस्ट पास वाला जो रीजन है जिसको हम पॉइंट बी के नाम से इसको लिख देते हैं भाई ए, और ये है हमारा पॉइंट बी। पॉइंट बी में क्या है, इसकी आउटर सरफेस जो है वो पॉजिटिवली चार्ज है, इनर सरफेस नेगेटिवली चार्ज है। तो ये जो पॉइंट ए है, साइट ए और साइट बी जो है, इसमें करंट का फ्लो कैसे होगा, करंट फ्लो की जो डायरेक्शन होती है वो कैसी होती है, पॉजिटिव टू नेगेटिव। तो जब अगर यदि इनर साइड की बात की जा रही है कि इनर साइड में करंट का जो फ्लो है वो कैसे होगा, वो होगा ए साइड से बी साइड। दैट मीन्स कि ए साइड, ए पॉइंट की जो इनर सरफेस है वो पॉजिटिवली चार्ज है, ठीक है, तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ इनर सरफेस पर इनर साइड की बात की गई है कि इनर साइड में करंट का फ्लो कौन से डायरेक्शन में होगा, पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ। लेकिन अगर यदि आउटर सरफेस की बात की जाए करंट फ्लो में, तो आउटर सरफेस पर करंट का जो फ्लो होगा वो कैसा होगा, बी साइड से ए साइड की तरफ। डायरेक्शन ये याद रखना है कि करंट का फ्लो जो है वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होता है। अब इनर सरफेस जो है वो किसकी पॉजिटिवली चार्ज है, ए की, तो ए से बी की तरफ हुआ। आउटर सरफेस में कौन सी साइड, अ, किसकी साइड जो है वो पॉजिटिवली चार्ज है, बी की, तो बी से ए की तरफ हुआ। इस तरीके से ए से बी, बी से ए, जो ये जो पूरा का पूरा करंट का फ्लो है ये क्या है, एक सर्किट जो है वो कंप्लीट होता है। सो यहाँ पर हमसे यही बात की गई है, as a result a current flow on the inner surface from A to B On the outer surface current flow from site B to A to complete the circuit of current flow. इस तरीके से करंट फ्लो का एक सर्किट जो है वो कंप्लीट होता है। Hence the polarity at the site is reverse and action potential is generated at site B. Thus the impulse action potential generated at site A arrives at site B. अब ये जो सर्किट कंप्लीट हो रहा है करंट फ्लो का, इसकी वजह से अगेन जो पोलैरिटी है वो क्या हो जाती है, रिवर्स हो जाती है। एक्शन पोटेंशियल जो है वो जनरेट होता है बी साइड पर। कहने का मतलब ये हो गया कि जो एक्शन पोटेंशियल है ए साइड से वो ट्रांसफ़र हो जाता है बी साइड की तरफ। The sequence is repeated along the length of axon and consequently the impulse is conducted. और ये जो करंट फ्लो के सर्किट का, अ, पूरा का पूरा सिनेरियो है, उसकी वजह से जो पोलैरिटी रिवर्स हो रही है, चेंज हो रही है, ए से बी पर एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो रहा है, ये सारी का सारा सीक्वेंस जो है वो पूरे के पूरे एक्सोन की जो लेंथ है उसमें कंटिन्यू रिपीटेड बेसिस पर चलता रहता है और एक्शन पोटेंशियल इम्पल्स जो है वो जनरेट होता रहता है और उसका कंडक्शन होता रहता है। सो आई होप कि कैसे जनरेशन और कंडक्शन है नर्व इम्पल्स का, ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट जो है अब अच्छे से समझ में आया होगा। ठीक है, the rise in the stimulus induced permeability to sodium is extremely short lived. अब जब हमने देखा था कि कोई स्टिमुलस अप्लाई होने की वजह से मेम्ब्रेन जो है वो सोडियम आयन के लिए परमिएबल हो रही थी, तो ये जो परमिएबिलिटी है वो बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट लिव्ड होती है। कहने का मतलब ये हो गया कि बहुत बहुत ही कम टाइम ड्यूरेशन के लिए होती है और ये क्विकली फॉलो करती है किसकी परमेबिलिटी के लिए, परमेबिलिटी को, पोटेशियम आयन की परमेबिलिटी को। So it is quickly followed by a rise in permeability to potassium ion. Within a fraction of second, एक सेकंड का जो जस्ट सेकंड का फ्रैक्शन होता है उसमें क्या होता है कि पोटेशियम, अ, जो आयंस हैं वो डिफ्यूज कर जाते हैं outside the membrane and restore the resting potential of the membrane at the site of excitation and the fibre become once more responsible, responsive to further stimulation. कहने का मतलब ये हो गया कि स्टिमुलस अप्लाई होने की वजह से जो मेम्ब्रेन सोडियम के लिए परमेबल बनी थी, वो जो परमेबिलिटी है वो बहुत ही बहुत ही कम टाइम ड्यूरेशन के लिए होती है, बहुत शॉर्ट लिव्ड होती है, जो कि फॉलो करती है पोटेशियम आयन के परमेबिलिटी को। ठीक है, तो जो विद इन अ सेकेंड का जो फ्रैक्शन होता है कि सोडियम अंदर गया, साथ ही साथ पोटेशियम आयन जो है वो बाहर की तरफ मूव कर जाता है। बाहर की तरफ मूव करने पर ये क्या करता है कि जो रेस्टिंग पोटेंशियल है मेम्ब्रेन का उसको रीस्टोर करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और साथ ही साथ फाइबर्स जो हैं वो दूसरे स्टिमुलस के लिए अवेलेबल हो जाते हैं, रिस्पॉन्सिव हो जाते हैं। सो इस तरीके से पूरा का पूरा जो मैकेनिज्म है generation and conduction of nerve impulse, ये सारा का सारा हो जाता है हमारा कंप्लीट। I hope कि अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें, चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें। Thank you so much for watching.